आर्व से ग्रवाल मैथमटिक्स का गलास एर्थ का सोलूशन लीनेर क्योशन चप्र का साइज है 8B क्योशन नों 5 Find the number whose 5th part increased by 5 is equal to its 4th part diminished by 5 मतलब इदि आप इसका लेंगे समझ पा रहे हैं तो बड़ी असान है एक नंबर है जिसका 5th part 5th part means what जब भी ऐसा पहले कि 5th part means 1 by 5 मनिकि उस नंबर का 1 5th 5th part means 1 5th increased by 5 is equal to its 4th part 4th part means 1 by 4 ठीक है मतलब उसको 4 भागों में डिवाड करना है 4 भागों में डिवाड करना मतलब कि 1 by 4 4th part मतलब क्या 4 भागों में डिवाड करना है वैसे ही 5th part होता है जो कि 5 भागों में इसको डिवाड करना होता है मतलब कि 1 upon 5 मतलब कि पहले क्या करेंगे कि let let the let the number be x माली की number क्या है? x है फिर according to given question क्या करेंगे? रिकार्टिंग क्या क्या करेंगे? जहां सभी मिल जाएगा क्या? परिंत वह समझे गते हैं कि 5th part का मतलब क्या होता है 5th part of a number यह क्या होता है? यह पराबर होता है 1 by 5 of x तसमें मैं 5th part का मतलब क्या हुआ? 1 by 5 यह यादाना चीए वैसे एक 4th part टेकर क्या हुआ? 1 upon 4 of x तो अब यहाँ बना सकते हैं बड़े साही से तो find the number वो नमर पर आप करना है जिसका 5th part increase by 5 मतलब कि जिसका 5th part बढ़ा दिया जाए 5 से तो वो बराबर होगा e g equal to बराबर होगा its 4th part diminished by 5 मतलब कि जब इसके 4th part से मतलब कि 1 upon 4 part से क्या किया जाए घटा दिया जाए diminished करते जाए किसे 5 से उसके बराबर होगा तो बड़े साहन है क्या करना है दिखना है 1 upon 5 half x ठीक है 5th part निकाल दिया इसका increased by 5 कर रहा है उनकी increased by 5 5 जोड दिया यह जो क्या होगा बराबर होगा 4th part मतलब कि x upon sorry अपने सकते हैं 1 upon 4 half x minus 5 जो इसे हम diminished कर दिया 5 से तो एसे हो जाएगा फिसको जो शाल्व करेंगे हम हमारा जुम्म लेगा यहां से यह मिल जाएगा x upon 5 plus 5 स्कुर्ट कर दिया हम इसे एक एक आपन 4 minus 5 solve करना है इसको solve कर दिक लिए आप का करते हैं कि same variables वाल एक साथ लेते हैं तो x by 5 और x by 4 पर एक साथ करेंगे मगलाव इसको कर दिजिए x by 5 minus x by 4 5 को ले जाएगे इधर तो क्या जाएगा right hand side में 5 minus 5 जाएगा यहां पर और फिर यहां पर इसका हम लेंगे LCM 5 और 4 का LCM कितना होता है 20 यदि देखें 5 क्या है 5 में कोई factor नहीं है 1 और प्राइट नंबर है और 4 क्या है composite number है जब भी प्राइट नंबर प्राइट नंबर दिया हो तो उसका जो होता है LCM 25 और फाइट नबर प्राइट में नं-काल दिए 2 यहां से 1 जो और इस गणा है कि टोखिए बड़ा है 5 इस टो शांहीं है मोला जो आ सब आपके 20 सकाल जोंट यहाँ कर दो आए यहांसे हम निया मैनस एस चोले है मनास ही सुल क्या जैए गाल गया मैनस टेनल इंड हो Sunnit to minus 10 and 20 क्या कि अब उन था त्यथर गया तो मैंनस एक सब्सक्प्रण रहे सुट मैंनस टूंड़िट अनस टूंड़िट आया और हमाना जो मैंनस मनस प लग के सिल होगे और हम में जो सुखेसन मिला वो तो कोई भी कमेंट हो तो आप जड़ू हो रहा है